तो एल्फाबेट के अंदर टोटली 26 लेटर होते हैं उसके दो डिवैड होते हैं फस्ट होता है वोवल तो वो फाइव वोवल होते हैं जिसको हम हिंदी में बोलता हैं स्वर और consonant का हम बोलते हैं Vengeance तो 26 letter में से 5 तो vowel होते हैं 21 जो होते हैं वोवल कौन कौन से होते हैं A E I O and U यह 5 vowel होते हैं और बाकी जो बजते हैं वो सारे के सारे consonant के अंतर गताते हैं अब हम बात करते हैं आर्टिकल्स की तो आर्टिकल्स में हम सबसे पहले बात करते हैं N का Use of N N का प्रियोग यानि Use of N आर्टिकल N का प्रियोग कहा होता है और कैसे होता है एक चीज़ ध्यान रखना N का प्रियोग कहा करते हैं इसमें दो बाते आपको ध्यान रखनी है फर्स्ट अगर आप फिफ्ट तक की क्लास के बच्चे हैं फिफ्ट क्लास तक के बच्चों को वावल यानि ए ई आई और यू से अगर कोई भी वर्ड स्टार्ट होता है तो उसके आगे एन आर्टिकल का यूज करना है क्योंकि उन्हें जो होता है हिंदी वावल के बारे में पता नहीं होता है बट फिफ्ट क्लास के उपर के बच्चों को ध्यान रखना है जो भी क्लास है तो उनको ये ध्यान रखना है उनके लिए विसेस है कि अगर किसी स्पलिग का उच्चारण मिन्स जो हम साउंड कह सकते हैं उच्चारण हिंदी वावल हिंदी स्वर्य मिन्स हिंदी के जो वावल है से सुरू होता है तो उनके आगे एन आर्टिकल लगाया जाता है ठीक है इस बात का आपको दियान रखना है अब हिंदी वावल कौन कौन से है वो भी आपको पता होना चीए हिंदी स्वर हिंदी में इलेवन वावल होते हैं ग्यारा स्वर होते हैं तो इन बातों का आपको दियान रखना है कि अगर आप छोटी ग्लास के बच्चे हैं तो मोस्टली उनके लिए सीधा सा है अगर कोई भी स्पेलिंग ए ए आई ओ यू वावल से शुरू होती है तो उसके आगे एन आर्टिकल लगा जाता है एक्जम्पल के तौर पर अगर हम देखना चाहें तो जैसे एक्जम्पल लेते हैं डॉट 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 मैंने लिगा दिया ए पी पी एल ए एपल तो इसमें देखो ए जो है वावल है तो इसके आगे हमारा आएगा एन आर्टिकल फिर हम बात करते हैं ए जी जी एग तो अपना जाएगा एन एग क्योंकि ए वावल है यह हम छोटी क्लास की बात कर रहें फिप्ट तक क्लास की क्योंकि उनके लिए हिंदी वावल से इता डिफेंड़ नहीं होता है इसलिए वो बच्चे इंग्लिस वावल को ध्यान में रखेंगे अगर उनसे स्पेलिंग सुरू हो रही है इट मिंस उसके आगे की ब्लैंक में एन आर्टिकल यूज होगा जैसे मैंने एक स्पेलिंग लिख दी जैसे माल लो हम लिख देते हैं ई एल ए पी ह ए एन टी एलिफेंट इसके आगे हमारा आजाएगा एन एलिफेंट अब हम फिफ्ट क्लास के उपर के बच्चों की बात कर लेते हैं जो भी है तो उनके लिए वावल हिंदी वावल काम में आएंगे जैसे एक्जाम्पल के तौर पे अगर मैं लिखता हूँ डैस इस अगर हम जैसे मैंने उपर भी बताया अगर हम इसको वावल के हिसाब से देखकर करने की कोसिस करते हैं तो हम यह कह सकते हैं कि इसमें इंग्लिस वावल ए, इ, आ, आ, ओ, यू नहीं है इट मिंस आप यहाँ पर एन नहीं लगाओगी जबकि मैंने आपको यह बताया बड़ी क्लास हैं जो है उसमें confusion के question ज्यादा आते हैं इसलिए आपको हिंदी वावल ध्यान रखना है जब हम इसको इसका उच्छारण करते हैं या इसको पढ़ते हैं तो इसको पढ़ते हैं as silent हो जाता है honesty होता है तो honesty के लिए आता है एन एन ओनेस्टी इसे हिसाब से O-R-A-N-G-E तो हम इसको पढ़ते हैं तो इसमें आता है orange तो यहाँ पर आएगा an orange एक जैसे हमने लिखा university अब हम जैसे यू है तो यू के हिसाब से हम इंगलिस वावल देखते हैं A-E-I-O-U तो उसके हिसाब से यहाँ पर जो है N-Article आना ची है किसके इंगलिस वावल के हिसाब से यहाँ पर N-Article आना ची है जबकि मैंने आपको यह बताया बड़ी क्लास के लिए कि आपको हिंदी वावल का ध्यान रखना है उचारन करना इसका तो जब हम इसका उचारण लिखते हैं तो university होथा है university में देख hoffe you आया है तो you जो है हमारा Hindi vowel नहीं है इसलिए यहाँ पर जो है अगर हम an लगाते हैं तो वो हमारा गलत होता है तो इस बात का आपको ध्यान रखना है इस प्रकार एन वोवल लगाने का सीधा सा तरीका है छोटी क्लास के बच्चे तो पांच वोवल दियान रखेंगे A, E, I, O, and U इन words से या इन सब्दों से कोई भी spelling सुरू होती है तो उसके आगे आपका एन आर्टिकल आएगा और उसके बाद बड़ी क्लास के जो बच्चे हैं जितने भी 6 to 12 या जो भी है तो उसमें आपको आर्टिकल लगाते समय इंग्लिस वोवल माइंड में नहीं रखना है आपके हिंदी वोवल माइंड में रखना है और हिंदी वोवल के अंतरगत अगर हम बात करते हैं तो हिंदी में 11 वोवल होते हैं अ-गर इन से कोई भी स्पेलिंग शुरू हो रही है इट मिंस वहाँ पर हमारा एन आर्टिकल आएगा और अगर इन हिंदी वोवल से स्पेलिंग शुरू नहीं हो रही है इनका उच्छारन हिंदी वावल में नहीं आ रहा है तो it means वहाँ पर हमारा an article नहीं आएगा अब हम बात करते हैं the, article the का तो the जो article है उस पर आपको ध्यान रखना है कुछ बातों का कि दह का प्रियोग mostly जो संसार में एक होती इस वर्ड में जो एक ही चीज़ है उसके आगे हमेशा the article लगता है पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है दूसरी बात आकास के अंदर जितनी भी चीज़े है यानि sky के अंदर आकास में जो भी चीज़े है उन सब के आगे the article का यूज करना है उसके अलावा किसी भी जगे पर जो post important होती है उसके आगे the लगाया जाता है जैसे example के तौर पे ले लेते है the principal the chief guest जैसे कोई भी प्रोग्राम होता है तो उसमें सबसे important होता है chief guest तो the chief guest हो गया school के अंदर सबसे important होता है principal तो the principal हो गया the chief minister the prime minister the president तो ये most honorable poste है तो इनके आगे हमेसा the article यूज होता है इसके अलावा holy books है जितनी भी जैसे महाभारत है तो the महाभारत the रामायन the गीता the कुरान the बाइबिल तो जितनी भी holy books है उनके आगे the article का यूज होता है और mostly विशेष नाम अकबारों के नाम के आगे trends के नाम के आगे especially जो एक ही के लिए बने यानि एक ही चीज के लिए बने है उनके लिए हमेसा the article का यूज होता है जैसे the राजस्तान पत्री का the दैनिग वासकर the सूरी नगरी एक्सप्रेस तो दो का प्रियोग mostly उन ही चीजों के आगे यूज किया जाता है जो वर्ड में एक ही होती है या important होती है most होती है और एक बात और ध्यान रखनी अगर आपकी नजर में आप किसी जगे बैठे हो और आपको कोई चीज लगे कि वहाँ एक ही नजर आ रही तो उसके आगे भी the article यूज होता है जैसे आप class में गए teacher आए तो वहाँ पर आपका जो article लगेगा वो the article लगेगा the teacher the monitor तो इस बात का आपको ध्यान रखना है importancy या most important postage के आगे भी the article का यूज किया जाता है अगर हम इसके example समझना चाहें तो तो देखो कुछ इसके example है principle तो the principle prime minister तो the prime minister earth the earth sun the sun star the star राजस्तान पत्री का अकबार का नाम है दरास्तान पत्री का सूर्य नगरी एक्सप्रेस तो the सूर्य नगरी एक्सप्रेस इस तरह से आपको the का यूज करना है इसके अलावा जहाँ पर an और the दोनों का यूज नहीं होता है वहाँ पर आपको a article का यूज करना है तो जहाँ पर a और an an और the article यूज नहीं होता है वहाँ पर आपको कौन सा article यूज करना a जैसे मैंने लिख दिया डॉग, तो क्या हैगा, a dog, a dog है ना, फिर लिख दिया मैंने cat, a cat, फिर मैंने लिख दिया man, a man, तो इस तरह से आप का कोई भी example है, जहां पर an article यूज़ नहीं हो रहा है, जहां पर the article यूज़ नहीं हो रहा है, वहां पर आप a article का यूज़ करोगे, अब कुछ चीज़ें ऐ जहां पर किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं किया जाए नवां पर A लगता है नवां पर N लगता है फर्स्ट है लिक्वीड लिक्वीड के आगे कभी भी कोई आर्टिकल नहीं लगेगा जैसे मिल्क हो गया कोई आर्टिकल यूज नहीं करना है ओल हो गया तो लिक्वीड के आगे किसी परकार का कोई आर्टिकल यूज नहीं होता है दूसरा किसी चीज से कोई खाने की चीज बना रहे हैं तो उसके आगे भी कोई आर्टिकल यूज नहीं होता है डारेक्ट खा रहे हैं तब तो ठीक है लेकिन अगर उससे कोई चीज बना कर खा रहे हैं जैसे ग्याओं से रोटी बना दी ब्रेड बना दी तो इस तरह के आगे आर्टिकल यूज नहीं होता है लेकिन आग जैसे एपल एखाने की चीज़े लेकिन आप डिरेक्ट खा रहे हैं एपल हो गया ठीक है तो इस बात का आप त्यान रखेंगे तो आज का मेरा ये जो टॉपिक है आर्टिकल कम सब्दों में सटीक मैंने समझाने की कोशिस की है उमीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा और आपको समझ में भी आया होगा तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राब करें इसी आसाव विस्वास के साथ जै हिन जै भारत